जर्मन शेफर्ड वर्सिस डॉबर्मेन पिंचर आज देखेंगे कौन सबसे ज़ादा स्ट्रॉण है और कौन एक भैतर फैमिली गार डॉग है तो आज का मैच कौन जीतेगा डॉबर्मेन वाले वीडियो को लाइक करें और जर्मन शेफर्ड वाले चैनल को सबस्राइब करें लेट्स बिगिन दा मैच जर्मन शेफर्ड का ओरिजिन जर्मनी से है वही डॉबर्मेन डॉग्स का ओरिजिन भी जर्मनी से है बात करें इनके हाइट की तो जर्मन शेफर्ड डॉक्स की हैट 26 इंस तक ग्रो करती है वहीं डॉबर्मन डॉक्स की हैट 28 इंस तक ग्रो करती है इनके वेट की बात करें तो जर्मन शेफर्ड डॉक्स का वेट 40 किलो तक होता है वहीं डॉबर्मन पिंशेर का वेट 45 किलो तक होता है इनके stamina की बात करें तो German Shepherd के दोड़ने की speed 48 km पर hour की होती है वही Doberman Dogs के दोड़ने की speed 52 km पर hour की होती है इनके bite force की बात करें तो German Shepherd का bite force 238 PSI का होता है वही Doberman का bite force 305 PSI का होता है German Shepherd को दुनिया का तीसरा सबसे smartest dog माना जाता है वहीं Dowerman Pinscher को दुनिया का 5 पा सबसे smartest dog माना जाता है इनके training level की बात करें तो German Shepherd Dogs का training level काफी high होता है वहीं Dowerman Dogs का training level भी काफी high होता है इनके life span की बात करें तो German Shepherd Dogs का life span 9 से 13 सालों का होता है वहीं दूसरी तरफ Dowerman Dogs का life span 10 से 13 सालों का होता है तो दोस्तो आपके असाफ से दोनों में से कौन जादा बेस्ट है दावरमन पिंशर या फिर जर्मन शेफर्ड हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं